प्रियन साथ्यों आज हम प्रभु येशो का स्वर्गरों का पर्व मनाते हैं आज का सु समाचार के आरम में प्रभु येशो ने अपने शिश्यों को दिये हुए अंतिम निर्देशों को हम दीखते हैं अंतिम निर्देशों की द्वारा विशेश रूप से साक्ष्य के आविश्यक्ता को प्रभु हमें समझाते हैं अपने शिश्यों को प्रभू कहते हैं कि उन्हें दुख बोग, मरण इवन फुरूरुथां के लिए वे सब साक्षी हैं ये साक्षी बनने का आवान है आज हमें भी साक्षी बनने का एक निमंतरन मिलता है साक्षी बनने वालों के लिए जो कुछ प्रभु ने प्रतिक्या की है वे सब जरूर मिल जाएंगे उनके लिए प्रभु की प्रतिक्या यानि वाइदा पवित्रात्मा है पवित्रात्मा से परिपूरित होने के लिए हम सब तयार रहें उपर की शक्ति से संपून हो जाने तक शहर में रहने के लिए प्रबु अपने शिश्यों को आगय देते हैं हम भी पवित्र आत्मा से पूरित हो जाने के लिए जागरत रहे और प्रतीक्षा करते रहे आज का सुसमाचार के अंध में हम देखते हैं कि प्रबु की आशिश्पाकर प्रेरिदगर उने दन्डवल कर बने आनद के साप लोटे हम भी इश्वर की आशिश्पाकर और आत्मा की शक्ति धारण कर आनद से अपने जगा लोट कर आनद और प्रेंद का साक्षिवने साक्षर देते रहे कर दो